सब्सक्राइब कीजिए कैपिटल नूच पलामू चैनल को और बेल आइकन को दबाईए पलामू की खबरों को सबसे पहले देखने के लिए 14 अगस्त को किसी विसेले जन्दू के काटने से हुई थी लेकिन परीजनों ने अंदिविश्वास के चकर में पढ़कर गाउं की ही सुसमा कुवर जो ओजागुनी का काम करती है उसके पास उन्होंने जाकर देवास लगाया और सुसमा कुवर उसी गाउं की सांती देवी पर ऐसा आरोप लगाई कि उसने भूत प्रेत का टोटका कर उनके बच्चों की हत्या कर दी है इसके बाद परीजनों ने सांती देवी को पहले तो घर से उठा कर अपने घर ले आये और उसे बच्चों को जिंदा करने की पाते गही काफी देर तक जब सांती देवी उन ने काफी दिरहमी से उसे मारा पीटा डंडे से पिटाई की और पीटपीट कर उसकी हत्या कर दी अत्या करने के बाद सांती देवी के शोव को परीजनों ने जगल में ले जा कर जला दिया साक्षे चुबाने की पूरी कोशिस की गई और इसके साथ दोनों बच्चों को भी दफना दिया गया इसके सूचना सांती देवी के पती गुनी साव ने पांकी थाना में 15 अगस्त को प्राध्मी की दर्ज कराई जिस वक्त पूरा देश आजादी का जस्न मना रहा था उसी दिन अंध विस्वास की वज़ह से सांती देवी की मौत का प्रात्मी की दर्ज कराया गया हम आजाद तो हो गए लेकिन अंदविश्वास से कब आजाद होंगे ये बला सवाल है लोगों को जागरूख होना होगा और अंदविश्वास के पीछे जो हध्याय हो रही है उनसे उबरना होगा पलामुकुलिस ने सभी नागरिकों से अपील की है कि यदि आपके पास कोई भी आपको बिमारी होती है या इसी वज़ा की परिसानी होती है तो तंत्रमन के टोटका में न पड़ें बलकि उसका चिकित्सी ये परामर्स लें और अपनी जिन्दगी को पचाए खुमर्स नाम की महिला है जो ओजा गुनी का काम करती है उससे जाकर के मिला तो वो बोले कि डाइन कर दिया है उसी डाइन के संदे के अधार पर गुनी साव की पतनी तांती देवी को जो घर के बगल में ही रहती थी उसको जाकर के जबनन पकड़ के घर से ले आया है मारते पिरते और लाकर के बोला कि दोनों बच्चों को जिंदा करो और नहीं तो मार कर दे लिए उसके बाद जिंदा नहीं कर सकी तो उसको लाठी डंटा और हाँ सुपुका से मार करके पूरे पड़िवार के लोग उसका हत्या कर दिये हत्या करने के बाग आपस मैदाई भीचार किये जोपार में करीब दो बज़े की घटना है जब हत्या किये और साम में करीव छे बज़े ले जाकरके उसको जंगल में जंगल की लखणी से जला दिये इसमें बारा अभिक्तों के विरूते फ़यार दाज हुआ है गुली साव के ब्यान के अधार पर जिसमें से आज तील लोगों को गिरफ्तार किया गया है इसके पहले पांच लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है